Hello everyone, Jai Hind. My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel the Hind Guru Academy. Okay, तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि कौन सी Govt jobs हैं जिन्हें आप क्लास 12th के बाद या Graduation के बाद एक्वायर कर सकते हैं और जिनके लिए आपको थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी होती है। अगर आप सही गाइडलाइन में सही तरह से टाइम दे करके अपनी प्रिपरेशन कर लेते हैं तो ये Govt jobs आप अक्वायर कर सकते हैं। ठीक है, इम्पॉर्टेंट जॉब्स जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया के अंदर, उनके बारे में उनकी बात हम करेंगे आज। तो पहले तो मैं बात कर रहा हूँ कि after 12th आप कौन-कौन सी जॉब के लिए फॉर्म भर सकते हैं और प्रिपरेशन करके एग्ज़ाम देकर जॉब्स ये अक्वायर किया जा सकता है। पहला तो हो जाता है 12th के बाद एसएससी, सीएचएसएल और स्टेनो। तो सीएचएसएल के अंदर एसएससी, सीएचएसएल आप इंटर के बाद फॉर्म भर सकते हैं। उसके अंदर आपके इन पोस्ट पर, ये मेन पोस्ट हैं जिन पर आपका सिलेक्शन होता है, data entry operator, lower division clerk, postal assistant या sorting assistant and court clerk, इन पर आपका सिलेक्शन होता है एसएससी सीएचएसएल के अंदर। ठीक है, 12th के बाद अगर आपने 12th में आप, आप किसी भी साइट से हो, कुछ पोस्ट के जैसे डेटा ऑपरेटर के लिए मैथ्स ज़रूरी है, है ना, कुछ पोस्ट के लिए कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट ज़रूरी होते हैं। अदरवाइज़ अगर आपने किसी भी स्ट्रीम से किया हुआ है, आप प्रिपरेशन करके इन एग्ज़ाम्स को क्रैक करके इसमें जॉब ले सकते हैं। ठीक है, फिर सेकंड नंबर पर आता है स्टेनो। स्टेनो क्या होता है? स्टेनो के लिए आपको शॉर्ट हैंड भी सीखना पड़ता है, टाइपिंग भी सीखनी पड़ती है, उसकी एक अलग प्रिपरेशन होती है। वो प्रिपरेशन करके आप एसएससी स्टेनो की जॉब स्टेनोग्राफर बन सकते हैं। ठीक है, और इसमें थोड़ा सा कह लीजिए कि, अ, कंपटीशन कम होता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आप सक्सेसफुल हो जाएं। नेक्स्ट हमारा आता है एनडीए और एनए, जो कि यूपीएससी कंडक्ट कराता है। एनडीए का फुल फॉर्म होता है नेशनल डिफेंस एकेडमी और एनए होता है नेवल एकेडमी। ये कंबाइंड एग्जाम होता है एनडीए और एनए दोनों का। इसके अंदर क्या होता है कि आप इन एग्जाम्स को क्रैक करने के बाद एक इंटरव्यू क्रैक करते हैं, एसएसबी इंटरव्यू, और अगर आपने, अ, रिटन एग्जाम और इंटरव्यू क्रैक कर लिया तो आप डिफेंस सर्विसेज के लिए चुन लिए जाते हैं। आपकी पहले नेशनल डिफेंस एकेडमी में 3 साल ट्रेनिंग होती है जिसमें आप ग्रेजुएट भी होते हैं और उसके बाद फिर आप पर्टिकुलर, अ, जिसमें जाना चाहते हैं, एयरफोर्स में, नेवी में या आर्मी में, तो उसके अकॉर्डिंग आपके डिफरेंट ग्राउंड्स पर ट्रेनिंग होती है और आप फाइनली यहाँ से लेफ्टिनेंट बनकर निकलते हैं, यानी कमीशन रैंक पर आप ज्वाइन करते हैं। ठीक है, तो ये आपका एनडीए का हो गया। मैं बेस बता रहा हूँ, जनरल बातें बता रहा हूँ, डेप्थ में बातें करेंगे तो हर एक टॉपिक अपने आप में पूरी तरह से डिस्कस करने के लिए अलग-अलग से है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपका आता है after 12th आप ट्रेन क्लर्क रेलवेज़ में जा सकते हैं, ट्रेन क्लर्क के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। या असिस्टेंट लोको पायलट, वो भी रेलवेज़ के लिए होता है, इसके लिए भी आप फॉर्म भर सकते हैं। After Graduation आपके पास जो आते हैं एग्जाम्स, उसमें सबसे पहला आता है सिविल सर्विसेज का, यूपीएससी का। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि सिविल सर्विसेज में मेनली लोग जो प्रेफर करते हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी जो करते हैं वो करते हैं आईएएस या आईपीएस बनने के लिए। लेकिन इसके अलावा भी सिविल सर्विसेज के अंदर बहुत सारे दूसरे भी, अ, आपके, अ, बहुत सारे दूसरे के, अ, डोमेन्स होते हैं, बहुत सारे पोस्ट होती हैं जिसके लिए आप, अ, आईएएस या आईपीएस के लिए, ठीक है, आईएएस या आईपीएस के लिए, एक मिनट, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज या इंडियन पुलिस सर्विसेज, इन दोनों के लिए मेनली लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं। यूपीएससी इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है और ये सबसे ज़्यादा प्रेस्टीजियस पोस्ट मानी जाती है। एंड ऑब्वियसली लोग कई कई साल प्रिपरेशन करते हैं, अ, इसका प्री देते हैं, प्री एग्ज़ाम्स होते हैं, मेंस एग्ज़ाम्स होते हैं, फिर इंटरव्यू होते हैं, बहुत लंबा प्रोसेस होता है। लेकिन इतने लंबे प्रोसेस को करने के बाद जिस पोस्ट पर आप ज्वाइन करते हैं वो इतनी प्रेस्टीजियस होती है कि आपने पीछे जो भी मेहनत की होती है फिर वो आपको इस पोस्ट के आगे, इस प्रेस्टीज के आगे बहुत छोटी लगने लगती है, ठीक है। पहले तो आपको लगेगा बहुत मेहनत कर लिया, बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दे दिया, लेकिन जब आपको उसका रिज़ल्ट मिलता है तो आपको लगता है कि इस रिज़ल्ट के लिए वो मेहनत छोटी थी, ठीक है। फिर सिविल सर्विसेज, क्योंकि इसमें सेलेक्शंस कम ही हैं, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग प्रिपरेशन करते हैं और एटलीस्ट एक बार तो कैंडिडेट्स को इसको ट्राई करना ही चाहिए, क्योंकि अगर वो भा-, मान लीजिए कि सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम्स को क्रैक नहीं भी कर पाएँ तो भी कम से कम वो डिसिप्लिन्ड हो जाते हैं, उनको ये आ जाता है कि पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, तैयारी कैसे करनी चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है एसएससी, सीजीएल और सीपीओ, ठीक है। एसएससी सीजीएल के अंदर बहुत सारी पोस्ट होती हैं, आपको अगर आप देखोगे ना बहुत सारी पोस्ट मिलेंगी जिनमें, आ, ये सीएचएसएल नहीं है, ये सीजीएल है, ओके, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ पे, CGL, talking about SSC CGL.
तो सीजीएल की अगर बात किया जाए तो उसमें मेनली आपका असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर होता है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर होता है, टैक्स असिस्टेंट होता है, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर होता है, ये मेन पोस्ट हैं। बाकी सीजीएल के अंदर और भी कई सारी पोस्ट आपको मिलती हैं, ठीक है। अगर कोई स्टूडेंट आईएएस नहीं बन पाता है तो वो एसएससी करके, एसएससी सीजीएल करके इन पोस्ट को अक्वायर कर सकता है। ये एक तरह से आप कह लीजिए कि मिनी आईएएस हो जाता है, ठीक है। इनके ओहदे भी बहुत बड़े होते हैं, ये भी ऑफिसर्स होते हैं और ये भी बहुत रेप्यूटेड होते हैं, ठीक है। तो आप एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन करके भी बड़े पद पर आ सकते हैं। सीपीओ क्या होता है? सीपीओ के, सीपीओ क्वालिफाई करके आप सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर आते हैं, तो that is also a big exam, right. फिर नेक्स्ट आपका आता है बैंक। बैंक में अगर आप जाना चाहते हैं तो बैंक की जॉब मोस्टली वो लोग जो एक रूटीन लाइफ चाहते हैं, अपनी लाइफ में कोई जनरल चेंजेस, जनरल चैलेंजेस नहीं चाहते हैं, अनएक्सपेक्टेड चैलेंजेस नहीं चाहते हैं, उनके लिए बैंक की जॉब सिंपल होती है। बहुत ही कह लीजिए कि आ, ऐसी होती है जो उनको एक डेली रूटीन की एक जैसी लाइफ जिसमें बड़े अचानक से आने वाले चेंजेस ना हो, इस तरह की लाइफ प्रोवाइड करती है बैंक की जॉब। हाँ, लेकिन गारंटी नहीं है, क्योंकि अभी देखिए जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो बैंक के अंदर बैंक एम्प्लॉयज़ की क्या हालत हुई थी, you know, ठीक है। दिन दिन भर उन्हें काम करना होता था, रात रात दस दस ग्यारह ग्यारह बजे तक काम कर रहे हैं। तो ये कभी-कभी होता है, मतलब ये सिचुएशंस रेगुलर नहीं होती हैं, अनएक्सपेक्टेड तो कभी भी कहीं भी हो सकता है। बट यूजुअली बैंक में जिनको एक बार पोस्टिंग मिल जाती है उनकी लाइफ एक स्मूथ लाइफ रहती है, ठीक है। तो बैंक में आईबीपीएस का एग्ज़ाम होता है जिसमें क्लर्कल स्टाफ के भी एग्ज़ाम्स होते हैं और बैंक के अंदर पीओ के भी एग्ज़ाम्स होते हैं, आरबीआई एसबीआई वाले अपने अलग एग्ज़ाम्स भी कंडक्ट कराते हैं। तो बैंक की प्रिपरेशन करके आप बैंक में इस तरह के ऑफिसर रैंक की जॉब ले सकते हैं, क्लर्क की भी जॉब के लिए यहाँ पर एग्ज़ाम होता है। फिर रेलवेज़ के अंदर डिफरेंट डोमेन है, डिफरेंट पोस्ट के लिए जॉब्स निकलती रहती हैं, उनको आप उनके एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग, उनके अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर करके रेलवे के एग्ज़ाम्स भी क्वालिफाई कर सकते हैं after graduation. फिर डिफेंस सर्विसेज में एक तो आपको मैंने एनडीए और एनए बताया था, तो एनडीए और एनए after 12th होता है, सीडीएस होता है after graduation. सीडीएस मतलब होता है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज। तो यहाँ जो लोग एनडीए क्रैक करते हैं वो थ्री प्लस वन ईयर की ट्रेनिंग करते हैं, यानी फोर इयर्स की, ठीक है। थ्री इयर्स में ये यहाँ पर ग्रेजुएट भी होते हैं, राइट। लेकिन यहाँ ऑलरेडी आप ग्रेजुएट होते हैं तो आप सिर्फ वन ईयर की ट्रेनिंग करते हैं और आप ऑफिसर रैंक पर, कमीशन रैंक पर ज्वाइन करते हैं इंडियन आर्मी या इंडियन एयरफोर्स या इंडियन नेवी, ठीक है। तो डिफेंस में भी आपको ये जॉब्स मिलती हैं। तो ये वो जॉब्स हो गई जो मोस्ट अपीलिंग जॉब्स होती हैं, जिनके लिए इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स प्रिपेयर करते हैं, यानी कि जिनको Govt job चाहिए, राइट। आ, बाकी बहुत सारे स्टूडेंट्स आप जानते हैं आगे पढ़ाई के लिए डिफरेंट डोमेन्स में जाते हैं, बहुत सारे लोग आईआईटी के लिए प्रिपेयर करते हैं, NEET के लिए प्रिपेयर करते हैं, बहुत सारे हमारे पास अलग-अलग चीज़ें हैं जो आप इंटर के बाद कर सकते हैं। लेकिन Govt job में अगर आप आना चाहें तो ये सारे ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। तो I hope इतनी बात आपको क्लियर है। अगर इनके बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि कौन सी किसी एक पर्टिकुलर जॉब के बारे में आप जानना चाहते हैं कि सर आप हमें बताइए S S C C H S L में क्या-क्या चीज़ें हमें कर लेना चाहिए, तो वो आप कमेंट में लिख सकते हैं, उस पर एक वीडियो बना दूंगा, सारी चीज़ें डिटेल में आपको बता दूंगा कि आप कैसे फॉर्म भरेंगे, कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। या आप ग्रेजुएट हैं, आप चाह रहे हैं कि सर सी जी एल के बारे में पूरा बताइए या सी डी एस के बारे में पूरा बताइए, है ना, तो वो सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताई जा सकती हैं। आप अगर जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजिएगा वीडियो में, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।